हेलो दोस्तों, अगर आप भी mi tv का यूज़ करते हैं तो मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें wifi disconnect वाली प्रॉब्लम को सॉल्व किया था। उसके लिए बेसिकली मैंने एक पूरा वीडियो बनाया था। अगर आपको वो वीडियो देखना है तो आप जो है आई बटन पर क्लिक कर कर वो वीडियो देख सकते हैं। मतलब टॉप राइट पर आप क्लिक करिए, वो वीडियो आप देख पाओगे मैंने क्या उसमें सोल्यूशन दिया था। बट कुछ लोगों का काम हो रहा है जो मैंने बताया था प्रोसेस, उससे कुछ लोगों का काम हो रहा है और कुछ लोगों का काम नहीं हो रहा है। तो आज इस वीडियो में उसका दोस्तों एक सोल्यूशन देने वाला हूं कि कैसे आप उसको फिक्स वगैरह कर सकते हो। अब वो डिपेंड कर रहा है दोस्तों कि आपका कौन सा tv है, कौन सा मॉडल का है, कि आपका tv अपडेटेड है कि नहीं अपडेटेड है, क्योंकि काफ़ी कमेंट मुझे उस वीडियो में मिल रही है। 50% से ज़्यादा लोग बोल रहे हैं कि उनके tv में वो काम कर रहा है और कुछ 30% के आसपास लोग हैं जो बोल रहे हैं कि उनके tv में काम नहीं कर रहा है। तो मेरे tv में भी ऐसे सेम प्रॉब्लम हुई थी। जब मैंने वो सेटिंग वगैरह की थी तो मेरा tv ठीक ठाक चला था कुछ दिन, लेकिन अपडेट वगैरह के बाद में मुझे फिर से वो प्रॉब्लम फेस करने को मिली। तो हो सकता है जिन लोगों के tv में चल रहा है या तो उनका अपडेट नहीं हो या फिर उनका कोई दूसरा मॉडल हो, क्योंकि ये मॉडल के ऊपर भी डिपेंड कर रहा है। जैसे कि मेरा Mi TV four A forty inch है और दोस्तों अभी मैंने इसका एक सोल्यूशन ढूंढ लिया है। बेसिकली मैंने कुछ किया नहीं है क्योंकि मेरे पास broadband है, तो मैंने ethernet केबल से अपने tv को डायरेक्टली कनेक्ट कर दिया। आप देख सकते हो कि मेरा wifi डिस्कनेक्टेड है क्योंकि ये अपडेट के बाद ही फिक्स हो सकता है और कोई तरीका है नहीं इसको फिक्स करने का। आप दोस्तों वो मेरा पुराना वाला वीडियो देख के वाला प्रोसेस भी ट्राई कर सकते हो। अगर आपके पास में ethernet आप नहीं कनेक्ट करना चाहते हो तो आप वो प्रोसेस देख सकते हो, शायद आपके tv में काम कर जाए। बट मेरे tv में कुछ दिन बाद वो प्रोसेस काम करना बंद कर दिया और फिर मैं ethernet को कनेक्ट कर दिया। आप देख सकते हो कि मेरा ethernet का सिंबल आ रहा है और तब से दोस्तों कोई प्रॉब्लम मुझे यहाँ पर फेस करने को नहीं मिल रही है। बिल्कुल भी मेरा tv रुक नहीं रहा है internet की वजह से, बिल्कुल स्मूथ चल रहा है। तो अगर आपके पास भी broadband है तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप जरूर से ethernet केबल से अपने tv को कनेक्ट कर लीजिए, इससे आपको कोई प्रॉब्लम फेस करने को नहीं मिलेगी। इसके साथ ही साथ आप अपने tv को रेगुलर अपडेट भी करते रहिए, चाहे वो सॉफ्टवेयर अपडेट हो, चाहे वो सिस्टम अपडेट हो या फिर ऐप का अपडेट हो, कुछ भी अगर आपके tv में अपडेट आए तो प्रॉपरली आप उसको अपडेट भी करते रहिए और इसकी वजह से अगर कोई प्रॉब्लम वगैरह आएगी तो आपके tv में दोस्तों वो फिक्स हो जाएगी। और बाकी ऐसा कोई सोल्यूशन है नहीं कि कैसे आप उसको फिक्स कर सकते हो, ऐसा कोई सोल्यूशन है नहीं अभी फिलहाल। अगर फ्यूचर में आता है तो मैं जरूर से आप लोगों को अपडेट कर दूंगा। तो बस यही बताना था दोस्तों मुझे इस वीडियो में। तो उम्मीद करता हूँ कि ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को आप लाइक करिए, चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट करिए कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए। तो बस दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूं मैं आपसे अपनी अगले वीडियो में।